भारतीय जनता पार्टी बिहारियों को अपमानित करने के लिए सत्ता से हटने के बाद ऐसा कुत्सित षड्यंत्र रच रही है। ये अंदर बाहर अंदर बाहर रहिएगा, इसलिए जनता बाहर कर रही है ये लोग को।
मौजूद है नीरज कुमार जो जदयू के प्रवक्ता। हाँ सर, बताया तमिलनाडु में जिस तरह से बिहारियों पर अत्याचार किया जा रहा है।
नहीं, तमिलनाडु के बारे में जो घटना आई, तमिलनाडु पुलिस ने जांच के अनुसंधान में ये फर्जीवाड़ा करने वाला जिसका डीएनए है भारतीय जनता पार्टी, उसका प्रवक्ता प्रशांत पटेल उमराव और एक यूट्यूबर है मोहम्मद तनवीर, इसके खिलाफ आपराधिक मुकदमा दर्ज हुआ है। इन लोगों ने इस साजिशाना तरीके से ऐसे मामले को प्रतिवेदित किया, मीडिया, सोशल मीडिया में इसको वायरल किया। तमिलनाडु पुलिस ने संज्ञान में लिया है और हमारी पुलिस और हमारे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने चार वरीय पदाधिकारियों को वहां भेजा है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने कहा है कि नहीं, ये, ये, ये इस ढंग की बातें नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है, और उन्होंने सुकून से रहने के लिए उत्तर भारतीयों को यह यथोचित संदेश दिया है। अब भारतीय जनता पार्टी बताए कि प्रशांत पटेल उमराव कौन है, ये अगर गुनाहगार है तो ये भारतीय जनता पार्टी बिहारियों को अपमानित करने के लिए सत्ता से हटने के बाद ऐसा कुत्सित षड्यंत्र रच रही है।
सर, जिस तरह से विधानसभा सत्र में चल रहा था, वॉकआउट किया बीजेपी ने, जीवेश मिश्रा एक है वहाँ पर विधायक हैं और पूर्व मंत्री भी रह चुके, उन्होंने कहा था कि किसी की बाप की औकात नहीं है कि हमको बाहर निकाल
निकाल देते नहीं। वॉकआउट कौन किया था? मैंने आपको वेतन लिए थे फुल टाइम का, ना कि वॉकआउट का लिए थे। ये वेतनमा पर रोज दस्तखत कर देते हैं, तो सदन में अगर दस्तखत कर रहे हैं तो दिन भर रहिएगा ना। ये धंधा थोड़े है business दवाई ववाई का कि दवाई का कारोबार कर रहे हैं, ये तो business, पॉलिटिकल business है, तो वहाँ रहना चाहिए ना। किसी का औकात नहीं है, जनता ने अपने औकात से आपको भेज दिया, तो जनता की अपेक्षा यह रहती है कि जैसे आप अपना business करते हैं वैसे ही राजनीति को भी करिए। सदन में जब तक सदन चले तब तक रहिए, ये अंदर बाहर अंदर बाहर रहिएगा, इसलिए जनता बाहर कर रही है ये लोग को।
सर, जिस तरह से फिर बीजेपी का हंगामा भी हुआ था, महबूब आलम के ऊपर उन्होंने कहा था बांग्लादेशी है, बांग्लादेश का।
अब इस ढंग का आचरण, उन्माद का भाषा राजनीति का संस्कार नहीं होता है, चाहे कोई भी हो। हिंदुस्तान का कोई नागरिक है उसके बारे में कोई टिप्पणी इस ढंग से करना, राजनीति में विरोध और समर्थन होता है, लेकिन ऐसी टिप्पणी से परहेज करना चाहिए।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.